क्या गुचू की तरह बैठे रहना, आग बंद करके, कुछ मिनिट तक, कुछ घंटों तक, कुछ सालों तक, या जिन्दगी भर, वो मेडिटेशन है, मेडिटेशन है क्या, और वो आमें कैसे पता लग सकता है, वो तब पता लग सकता है, जब आप सही क्वेशन पूछ रहे ह not how to meditate, हम जाते हैं लोगों के पास में, जो हमें लगता है कि वो self-realized है, enlightened है, ये है, वो है, उनके आगे हाथ जोड़ करके बैठ जाते हैं, और बोलते हैं, गुरू जी हमें तो ये बता दो, कैसे करना है meditation, और सबका अपना अलग-अलग style है meditation करने का, या नहीं है, कोई कहे जाते हैं, उसके अलग-अलग brands हैं, चुलो आपको कौन सा चाहिए, और मज़े की बात क्या है, एक बंदा दूसरे को काटेगा, वो कहेगा, जो मैं बता रहूं, वो सही है, वो गलत है, तारीफ सुड़ी करते हैं एक दूसरे की, क्या करोंगे, फस नहीं गए, लगे रहो करते रहो पोशिश, कुछ नहीं होने वाला, तो सबसे पहले समझना है, what is meditation, meditation को हिंदी में बोलते है, ध्यान, तो ध्यान करना नहीं है, ध्यान देना है, यह बात पहले भी बहुत अपने अरगनक sections में बोल चुका हूँ, ध्यान दो, करो मत, जब करोगे तो वो अपने आखे बंद करनी और अंदर आपको यहाँ पर एक light दिखेगी, फिर उसमें से ये होगा, फिर उसमें से आप निकलोगे, फिर ये होगा, फिर वोगा, कुछ भी imagine करते रहो, कभी भूले बटके, कोई light दिख जाएगी, वो भी क्या होगा, बाहर, किसे ने light जलाईगा और ब इसकोशिश कर रहे हो, कि इसी वज़े से हम दुखी नहीं होते हैं, आप समझ रहे हो, ट्रैप पकड़ पा रहे हो, आप चाहते हो, टेक्नीक, बेस टेक्नीक, जिसको आप फॉलो करो, उसके बाद में आपकी सारी प्रॉब्मस फॉलो हो जाए, तो ऐसी unlimited दुखाने हैं, कह देना है, करना नहीं है, तो ध्यान देने का मतलब क्या है, ध्यान दो, कि एक्चुल में क्या हो रहा है आपके लाइफ में, एक्चुल में क्या हो रहा है आपकी बॉडी में, that is meditation, यानि कुछ खाते हो तो उसको खाने के बाद में कैसा फील होता है, that is meditation, if you can be aware of the whole movement, if you can be aware of your actions, कि मैं ये करता हूँ, उसकी वज़े से ये होता है, तो अब मुझे दुबारा नहीं करना है, अगर इतनी समझ आपके अंदर है, तो you are in meditation, आपको अलग से बैठ के meditation करने के तुरात नहीं है, और इतनी समझ नहीं है, बार बार एकी गलती को आप repeat कर रहे हो, कुछ करते ह उसकी वज़े से फिर problem होती है, फिर doctor के पास जाना पड़ता है, फिर करते हो, फिर problem होती है, फिर doctor के पास जाना पड़ता है, फिर बिमार हो जाते हो, तो इसका मतलब अब आप बैठ करके चाहिए गंटों तक meditation करते रहो, कोई पायदा नहीं है, अब ध्यान को कैसे लगात किसी का GEDGETS में हो सकता है, किसी का PED pra 저희가 нос 중, जिस चीज में आपका INTEREST है US में ध्यान लगाना असान होता है, कमेरेट जिंधिली वह पर ध्यान लग जाता है लगाना नहीं पड़ते हैं तो ध्यान का connection किस से है पैशन से,aires यह भाद देख पा हुए जिस चीज में हमारा interest होता है जिस खेल में आपको interest है जिस sports में आपको interest है वहाँ पे ध्यान लगाना पड़ता है लग जाता है और जिसमें interest नहीं है लगाते रहो लगे रहो तो ये है दुनिया में ध्यान लगाने का outcome वो क्या है success, पैसा लेकिन दुनिया में आप चाहिए कितना भी आगे भढ़ जाओ इस दुनिया में ध्यान कैसे लगाना है और ध्यान लगा करके कैसे लाइफ में सक्सेस्फुल होना है तो यह स्पिरिच्वालिटी पीस अफ माइड, हैपिनेस, लाव सब बाते है जो बंदा इतना नहीं कर सकता, यानि जो नर्सरी को clear नहीं कर सकता नर्सरी में पास नहीं हो सकता वो क्या post graduate level पे जाएगा तो नर्सरी क्या है जो आपकी basic conditioning है बच्पन से जैसा आपको program किया जा रहा है क्या program किया जा रहा है, तकि successful हो कैसे भी कर के हो, हमें उससे मतलब नहीं है पैसा ले कर के आओ, है की नहीं पुरी दुनिया यही pressure नहीं डाल रहे है आपके उपर तो अगर यही हम नहीं कर पा रहे सुचो, कितना जरूरी है यह तो बाकी तो सारी बाते हो गए तो सबसे पहली meditation क्या है सबसे basic level की meditation क्या है ध्यान लगाना सीखो उस काम में जो आप करना चाहते हो और वहाँ पर successful हो और अगर फिर भी आप बोलते हो कि नहीं नहीं आपको पदा नहीं मैं लाइप की situation क्या है, मुझे ऐसा काम करना पढ़ रहा है जिसमें मेरा कोई interest नहीं है पूरे passion से किया और वहाँ पर आपने success को अचीव कर लिया तो अब आप तयार हो next step पे जाने के लिए the next stage of meditation अपनी body को conquer करो, अपने senses को conquer करो body की तरफ ध्यान दो body से हम बहुत कुछ करते हैं लेकिन body पे हम बहुत कम काम करते हैं यसे एक है गाड़ी से काम करना, गाड़ी से कहीं जाना एक है गाड़ी पर काम करना गाड़ी पर काम करने का मतलब क्या हो बहुत सर्विस हो गए गाड़ी को maintain करना हो गया, देखना हो गया कहीं को गरबर तो नहीं हो रही कोई पार्ट को रिप्लेस करने की जरूरत तो नहीं है ऐसे ही अपनी बॉड़ी को समाजना शुरू करो यहाँ पर ध्यान दो इसके लिए आपको किस टेखनीक की जरूरत है बताओ, आपकी बॉड़ी को कौन समझ सकता है आपको This is step 2 of meditation बॉड़ी की flexibility, बॉड़ी की strengthening डाइट पे control बॉड़ी की सही समझ अपने senses के उपर control अब आजाओ mind के उपर third stage of meditation हमारे feelings, emotions, thoughts अगर इन दोनों को आप काफी हद तक conquer कर चुके हो अब आप तयार हो यह समझने के लिए कि mind क्या होता है न आट के mind को control कैसे करना है तकि जो चीज़ अमको समझ नहीं आती है उसको control का खाक करोगे आपने यह तो कभी समझा ही ने कि गाड़ी को चलाना कैसे है और आप कहरे है गाड़ी को control कैसे करना है अरे पहले सीखो तो सही गाड़ी है क्या आपको फर्क तो पता होना जी ने, clutch और break के बीच में तो अब आप इस question के साथ ठहर जाते हो What is mind? और यहां से आपको answers मिलने शुरू हो जाते है किसी भी problem का solution problem में होता है But we are only interested in the solution, not the problem That is the problem यह गया उपर से, bouncer देखो Mind peaceful कैसे रहे हमारा इसका जवाब कहा है? किसी किताब में है? किसी की बातों में है? कहीं नहीं है, दूरते रहा है जो आपका अपना experience है यानि कि आपका mind restless है वही पर उसका answer है दुखी हो तो उसका जवाब उस दुख में है बट उस दुख के साथ हम ठहरते नहीं है restless mind के साथ हम ठहरते नहीं है We want that mind to be peaceful immediately That is the problem यह वोई फर्क है जो Allopathy और Ayurveda में है Allopathy में क्या होता है? कि आपको दर्द हुआ ले बिटा गोली खा, दर्द गाया भा एक है नहीं? बट क्या वो गोली आपके लिए अच्छी है? यह पता है हमको यह बेटर क्या है? कि उस दर्द का root cause क्या था? अगर दर्द यहां हो रहा है तो क्यों हो रहा है? उसका root cause क्या है? क्या physically कोई problem है जिसकी वैसे वो दर्द हो रहा है? यह मैं कुछ उल्टा सीता सोचे जा रहा हूँ, सोचे जा रहा हूँ उसकी वैसे दर्द हो रहा है तो वो जो मैं सोच रहा हूँ जब तब मैं वो सोचना बन नहीं करता वो दर्द वापेस होता रहेगा गोली खाऊँगा तो थोड़ी दिर के लिए गाया भो जाएगा फिर आजाएगा, फिर आजाएगा, फिर आजाएगा गोली खाना is not a solution उस problem के साथ ठहरना पड़ेगा ना तब ही तो permanent solution निकलेगा तो इस question के साथ ठहरना पड़ेगा ना What is my What is a feeling What is a sensation इस sensation क्या होती है दो हाथ आपस बेटच होते तो एक sensation होती है इस sensation क्या है इस sensation के होने से क्या होता है क्या हम अपने आप कुछ बोलते है जैसे ही कोई sensation होती है और उस बोलने की वज़े से क्या होता है अगर sensation तो हो और हम अपने आप कुछ बोले ना तो क्या होता है यह सब दुनिया के किसी बुक में नहीं मिलेगी यह बात है यह खुद अब्जर्ब करनी पड़ेगी इस दुनिया में ध्यान देना और बॉड़ी पे ध्यान देना और माइंड पे ध्यान देने में क्या फर्ख है देखो ध्यान से समगई लो दुनिया में आप कहीं पर ध्यान देते हो तो ध्यान देते हो तो उसको समझते हो समझते के बाद में action लेना पड़ता है तब result आता है physically act करना पड़ता है सिर्फ पढ़ने से तो कुछ नहीं होगा ऐसे ही body के case में है body में आप यह नहीं बोल सकते कि मुझे पता है क्या पता है तुझे कि हाँ ठीक है muscles को बनाना है तो exercise करनी पड़ेगी तो पता होने से muscles नहीं बनेगी you have to act diet से related problem है तो diet को ठीक करना पड़ेगा यानि कुछ करना पड़ेगा तब वो problem solve होगी at the level of mind कुछ करने की ज़रूत नहीं समझना ही काफी है कुछ भी नहीं करना है कोई meditation नहीं है कोई practice नहीं है we are obsessed with practices understanding of the mind is control of the mind जैसे एक भूत है जिसकी वैसे आप सब दर रहे हो mind मेर भूत में कोई फार्क नहीं है तो कि mind actual में है ही नहीं अब ये बात एकदम से जटकर लगे है क्या मतलब mind नहीं है mind से ही तो हम सो पूछ कर रहे है mind में और भूत में कोई फार्क नहीं है भूत मतलब क्या होता है past आपकी mind में से में memory निकाल दूँ आपकी brain में से memory निकाल दूँ कुछ होच के दिखाओ कहा है past, कहा है future कहा है thought, कहा है thinking can there be thought without memory memory मतलब क्या भूत महीं है present की कहां memory होती है आप कहते हो इस moment की मेरे पास में memory है तो जिसकी memory है वो पिछला moment था कुछ second पहले की आप बात करो इस moment में कहां है memory तो what is freedom from mind what is freedom from memory understanding that memory is non-existent बूत हो तो कुछ करो न यह पुरी दुनिया क्या कर रही है mind से लडने की कोशिश कर रही है mind है कहां, दिखाओ मुझे brain है mind कहा है, दिखाओ अपने thoughts से लडने की कुछ thoughts कहा है, दिखाओ thinking कहा है, दिखाओ what do you mean by thoughts कुछ आप अपने आपको ही बोल रहे हो खुदी बोल रहे हो, खुदी उससे लड़ रहे हो पहले खुदी अपने आपको बोल रहे हो यानि कि कुछ सोच रहे हो फिर खुदी अपने आपको बोल रहे हो नहीं मुझे यह नहीं सोचना है तो टाइम पास नहीं कर रहे हो समझे उस भूत से हम लड़ रहे हैं जो एक्चुल में है ही नहीं पुरी दुनिया क्या कर रहे हैं कई तरह के टोने टोट के यह सब जितनी meditation techniques हैं वो टोने टोट को के जैसा है भूत को भगाने के mind peaceful हो जाए और जिसकी मैं बात कर रहा हूँ meditation उसमें फर्क समझ आ रहा है वो कैसा है उसके लिए you need to have that kind of energy and interest in this topic दुनिया में success का क्या मतलब है उसी जगे पे ध्यान लगाओ जिसमें आपका interest है chances बढ़ जाते हैं success हो लोने के तो क्या है जो मैं बाते कर रहा हूँ इसमें आपका interest है अपने आप से पुछो मुझे मत बताओ कितनों का है इंटरस्ट है पैसे में इंटरस्ट है जो mobile phone आपके पास नहीं है उसमें जाए इंटरस्ट है वही पर आपका ध्यान है तो वहाँ से ध्यान कैसे हटेगा जब वो सब आप अचीव कर लोगे और देखोगे कि उसमें कुछ नहीं पड़ा है यही एक तरीका है वहाँ से ध्यान इटाने साथ इस गलाचाई में मत रहना कि मैंने सब कुछ छोड़ दिया जो छोड़ देते हैं ना कि उसी के बारे में सुछते रहते हैं व्यान इटाने का वर के तरीका नहीं है सब करके देख लिया ठीक है अपने अपने जयाए पर कुछ सेकंड्स के लिए कुछ मिनिट के लिए आपको पीसफुल कर सकता है but that is not the permanent answer यह आपके अंदर से आपकी जाता है इंट्रस कहां आगया हमारा और कब इंट्रस महां से हटा उन सब चीजों से तो कहते है ना दूर के ढोर चुहावने तो शादी से इंट्रस कब हटता है obviously अब आया समझ में कब हटता है तो पतार है कि क्या है यह समझे ऐसे ही माइंड को कौन कर करने का मतलब क्या माइंड को पूरी तरह से समझ लिया और जब हम पूरी तरह से समझ जाते हैं तो यह माइंड आप पे हावी नहीं हो सकता यह आपके पीछे चलता है जैसे भगवान शेफी आपने कहानिया सुनी होगी तो भूतों की टोली उनके पीछे चलती है और लोगों के सर पे भूट चड़े रहते है तो भूतों से फ्री होने का क्या तरीका है भूतों को मारना नहीं है भूत हो तो मारोगे ना मारोगे किसको जो है जो ही नहीं उसको कैसे मारोगे तो बिल्कुल ऐसा है स्पेस में अपना तलवार ले करके काटते रहे ना और अब मैंने काट दिया मैंने अपे है क्या देख तो आँखोल करके किसको मार रहा है तो माइंड को समझ लेना मतलब माइंड से उपर उठ जाना माइंड से फ्री हो जाना माइंड से फ्री हो जाने का मतलब क्या है कि कुछ ना सोचना नहीं अब कुछ भी आ रहा है माइंड उसे फर्क क्या पड़ता है बुरे से बुरा अच्छे से अच्छ मुझे फर्क नहीं बढ़ता है समझे this is called being free from mind इसके बाद last level रह जाता है that is asking this question to yourself again and again who am I यह final stage है इसके उपर और कुछ नहीं है जब इसमें interest आजाता है और यहाँ पर ध्यान one-pointed हो जाता है यानि कि यह question अंदर यांदर गूमता रहता है ओमाई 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 तो वहाँ से answers आने शुरू हो जाते है आपको दिखने लग जाता है आप कौन आप जो होते हो वो आपको समझ आने लग जाता है जैसी समझ आता है तो जो भी आप नहीं होते हो उससे जो आप चिपके पड़े हो वो सब छूटने लग जाता है बिल्कुल ऐसा है जैसे अभी इस shirt को आप बोलने लग जाओ ये मैं हूँ, मैं हूँ, मैं हूँ और इसकी practice करते रहो 20 साल तक, 30 साल तक तो क्या होगा? क्या आपको कोई भी doubt होगा कि मैं ये shirt हूँ या नही हूँ, क्या कभी भी इसको question करोगे? आप जो भी सोचोगे, जो भी कुछ करोगे, इसी के base पर सोचोगे कि मैं ये shirt हूँ shirt गंदी हो गई, shirt हूँ किसी ने फार दिया, shirt मरने वाली है shirt पैदा हो गई ऐसे ये body है जैसे ऐसे ये जवाब आपके अंदर तक उतरता चला जाता है तो आपको एक बड़ी कमाल की बात वहाँ पर नजर आती है कि आप जो actual में हो वहाँ पर आपको peaceful होना नहीं है उस level पे आपकी peace को disturb करने का कोई तरीका नहीं है जैसे से हमारी समझ वहाँ पर गहरी होती चली जाती है ये बात गहराई से हमको समझ आती चली जाती है not just intellectually at an experiential level that is called absolute peace of mind that is called permanent happiness so you don't have to achieve happiness you just have to understand that my very nature is happiness है झाल करता झाल करता कर एंक कर दो कर थे यह कर그렇 में कर oh तूसर प्रह canon कर दो खो दूसर अ झाल झाल